प्यारे बच्चों, इसके पहले भाग में हमने जल संसाधनों की उपलद्धता, भारत में जल संकट के कारण तथा प्राचीन भारत में जल संरच्छन वा प्रबंधन के उपायों पर चर्चा की थी प्यारे बच्चों, अब हम बहुत देशे नदी घाटी परियोजनाओं से होने वाले लाभों की चर्चा करेंगे। भाखडा नांगल बांध परियोजना के अंतरगत सतलुच तथा व्यास नदी से निकाली गई नहरें तथा पश्मी राजस्थान में इंद्रा गांधी नहर परियोजना ने भारत के सिंचित छेत्र में क्रांतिकारी विस्तार किया है। जिन से 50 सेंटी मीटर से भी कम वर्षा वाली छेत्रों में खाद्यान फसनों का उत्पादन संपो हुआ है। प्यारे बच्चों, बांधों से जल विद्धुत का उत्पादन इसका दूसरा प्रमुखुद देश है। प्यारे बच्चों, बांधों में नदी घाटी पर्योजना और उनसे मिलने वाले लाभ, अर्थ विवस्था को बढ़ाने वाले इंजन के रूप में रहे किन्तु पिछले कुछ वर्षों में इन से होने वाले अनेक दुष्परिनाम भी सामने आये हैं आज बड़े बांध विरोध और आलुचना का परियाय बन गए हैं जिससे अनेकों सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक तथा पारिस्थितिकी समस्याएं देखने को मिल रही हैं आगे हम इन बांधों से होने वाले दुष्परिनामों की चर्चा करेंगे बड़े बांधों से होने वाली हानियों को हम मुखिता दो वर्गों में रख सकते हैं पहला पर्यावरन तथा पारिस्थितिकी पर दुस्परभाव तथा दूसरा सामाजिक आर्थिक दुस्परडाम पर्यावरने दुस्परिणाम में नदियों का प्राकृतिक बहाव अवरुध होना नदियों पर बांध के निर्माण से उनका प्राकृतिक बहाव रुख जाता है तथा धाराओं के मार्ग में परिवर्तन हो जाता है इसका विपरीद प्रभाव नदी के पारिस्थितिक तंत्र पर पड़ता है धाराओं के मार्ग में परिवर्तन के कारण उन पर निर्भर मानों तथा जीव समदाय भी प्रभावित होता है बांध नदियों की पारिस्थितिक तंत्र में भी बदलाव करते हैं उनमें बायोमास की मात्रा कम हो जाती है, तलचट एक अस्थान पर अधिक समय तक रुका रहता है, जिससे नदियों में जीवन का संतुलन प्रभावित होता है. प्यारे बच्चों, तीसरा प्रमुकारण है नदि के तल का चटानी होना. एक बड़े छेतर में बने हुए बांध में लंबे समय तक पानी कठा रहता है, तथा प्राकृतिक रूप से बहकर आने वाले तलचट का जमाव परत दर परत होता रहता है. इससे नदि का तल चटान हो जाता है और उनसे पानी रिस्क कर अंदर जाने की छमता समाप्त हो जाती है. यह आकस्मिक बाढ़ का कारण बनती है. बच्चों, बांध नदी को टुकडों में वाट देते हैं, जिससे जलिये जीव आवासों में भोजन की कमी हो जाती है और उनका प्रजनन काल भी प्र करता है. नदियों में पाई जाने वाली कुछ विशेश प्रकार की मचलियां विशेश रितु में अंडे देने के लिए नदी की उपरी खाटियों में प्रवास करती हैं, किन्त जब बांध भोतिक बाधा के रूप में सामने आते हैं, तो यह पूरी प्रक्रिया बाधित हो को पूरी तरह से नश्ट कर देते हैं, जिसका दुष्परिणाम पर्यावरण पर देखने को मिलता है. नर्बंदा घाटी परियोजना में लगभग 13,000 हेक्टेर वन भूम जलमग्ण हो गई, तेहरी बान परियोजना से लगभग 500 हेक्टेर भूम जलमग्ण होई, जिसका अतिकान्ष भाग वन छेदर था. प्यारे बच्चों, बांधों से मृदा सनसाधनों का भी नुकसान होता है, क्रिशी योग भूमी का भी नुकसान होता है, यह एक बड़े छेदर में क्रिशी योग भूमी जलमग्ण हो जाती है, जिससे उन पर निर्भर लोगों की आजी क्रिशी के अंतरगत आने वाली भूमिका विनाश हुआ जिसके भरपाई आज तक नहीं हो पाई है कि बहुत देशी नदिखाटी परियोजनाओं में बनाए जाने वाले विशाल बांध भू संतुलन के लिए भी खत्रा होते हैं इनसे निकटवर्ती छेत्रों में भोकंप आन पर बनाई गई है टेहरी बांध परियोजना में हाल के वर्षों में भू स्कलन के समस्याएं बढ़ी हैं और 1991 में आए भूकंप के कारण बांध में पड़ी हुई दरार कभी भी चर्चा का विशय नहीं रही ऐसा अनुमान है कि यदि टेहरी बांध किसी कारण बस तूटत कोईना जलाशे में अधिक पानी के भार के कारण आया जो सैक्डों लोगों की मृत्तु का कारण बना नदिखाटी परियोजनाओं से होने वाली सिचाई से मृता का निम्नी करण होता है शुष्क तथा अर्ध शुष्क छेत्रों में आतिधिक सिचाई के कारण ब्रदा में लोडी करण की समस्या उत्पन हो जाती है उत्री पश्मी भारत के अधिकांस छेत्रों में विशेश रूप से पश्मी राजस्थान की इंद्रा गांधी नहर द्वारा सिंचित छेत्रों में अतिधिक सिचाई के कारण हजारों हेक्टेर भूमी में नमक की मात्रा बढ़ गई है और यह मिट्टी क्रिशी के लिए अयोगी हो चुकी है इस प्रकार अधिक सिचाई मिर्दा में लवडी करण की समस्या को जन्व देती है यह समस्या पंजाब तथा हर्याना के अधिकांस छेत्रों में भी तेजी से बढ़ रही है बांधों में दरार पढ़ने से आकस्मिक बाढ़ का भी खत्रा रहता है इस प्रकार अचानक आई हुई बाढ़ को फ्लेश फ्लड के नाम सी जाना जाता है जिससे प्रभावित छेत्रों का जन्जीवन बुरी तरह प्रभावित होता है वर्ष 2013 में आई केदारनाथ आपदा इसी प्रकार के बाढ़ का उधारण है केदारनाथ मंदिर के पीछे इस्थित चोरा बारी जलाशे में पानी का दबाव बढ़ने से पूरी केदार घाटी अचानक जलमगन हो गई जिसमें लगभग 4550 गाउं प्रभावित हुए और 5000 से अधिक लोगों की मृत हुई यह प्राकरतिक आपदा 2004 में आई सुनामी के बाद भारत की सबसे बड़ी प्राकरतिक आपदा मानी जाती है नदियों के प्राकरतिक बहाव को रोकने से उनके साथ बहकर आने वाली उपजाओ तलचट मैदानों तक नहीं पहुँचती है जिससे भूमी के प्राकरतिक उर्वरता प्रभावित होती है बांगर तथा दोवाव भूमी का उपजावपन नदियों द्वारा लाई गई तलचट पर ही निर्भर करता है यह प्रक्रिया हाल के कुछ वर्षों में नदी के बहाव को नियंतरित करने से बाधित हुई है प्यारे बच्चों बांधों से छोड़े गए पानी के कारण मृदा का अपर्दन तथा भूमी का निमनी करण भी होता है प्यारे बच्चों इस प्रकार हमने बांधों तथा बहुत देश्य नदी घाटी परियोजनाओं से पर्यावरण पर होने वाले दुष्प्रभावों की चर्चा की आगे हम बड़े बांधों से उत्पन सामाजिक आर्थिक समस्याओं की चर्चा करेंगे जिनके गंभीरता पर्यावरणी समस्याओं से भी कही अधिक है बड़े बांधों से होने वाले समाजिक आर्थिक दुश्प्रनावों में सबसे प्रमुख है स्थानिय समुदायों का व्रहद अस्तर पर विस्थापन बड़े बांध के निर्माड से हजारों वर किलोमीटर छेतर में बसने वाले गाउं के लोगों को अपना मूल अस्थान आजीवी का और अन्य संसाधन छोड़कर दूसरे अस्थानों पर पलायन करने के लिए बाध्य होना पड़ता है वास्तों में बड़े बांधों के विरोध का सबसे प्रमुख कारण यही है इसमें सबसे पहला नाम आता है नर्मदा घाटी परियोजना का और सरदार सरोर परियोजना का इन परियोजनाओं में प्रारंभ में बांध बनने के समय रिपोर्ट में मात्र 6147 परिवारों को विस्थापित बताये गया था परंत 1990 की एक रिपोर्ट की अनुसार लगभक 40,000 परिवारों को विस्थापित होना पड़ा और आज भी इस परियोजना से विस्थापित होने वाले लोगों की संख्या विवादास्पद ही रही है आज तक इन परिवारों का पुनरवास संभो नहीं हो सका है नर्मदा घाटी परियोजना के कई चरणों में बांध की उचाई बढ़ाई जा चुकी है और एक के बाद एक कई गाउं जलमगन होते जा रहे हैं जिन लोगों को पुनरवास के पश्चात सरकार की ओर से मौजा प्रदान किया गया था तथा जमीनों का आबंटन किया गया था वह भी अपनी मूल सामाजिक आर्थितिक इस्तिती में आज तक वापस नहीं लोटे हैं ठीक यही इस्तिती रहंद बांध परियोजना और उससे जुड़े हुए विस्थापन से है रहंद बांध परियोजना उत्तर प्रदेश के सोनभात्र जिले में रहंद नदी पर बनाई गई यह परियोजना सुतंता के पशात 1962 में पूरी हुई उस समय की यह महत्वा कांची योजना मानी जाती थी ततकालीन प्रदानमंत्री शी जवाहलाल नहरू ने उस समय इस परियोजना से विस्थापित हुए लोगों को आश्वासन देते हुए कहा था कि यह देश शित में आपका बलिदान है जो भविश्य में आपका जीवन और आसान तथा सुविधापूर बनाएगा किन्तो आज तक रिहन्थ परियोजना के विस्थापितों को नयाय नहीं मिल सका है इस छेतर में एक के बाद एक उद्दोग तथा तापिय संयंत्र लगाए गये और उसका लाब कुछ सीमित वर्गों तक ही सिमट कर रह गया आज भी रिहन्थ के स्थानिय नागरिक अपने विस्थापन को भूल नहीं पाए हैं इसका एक अन्य उदाहरन है उत्राखंट का टेहरी बान परियोजना इस परियोजना से आसपास के 23 गाउं की साथ एक एतिहाशिक शहर टेहरी भी जलमगन हो गया और यहां से विस्थापित लोगों को अभी भी अपने पुनरवास का इंतजार है सरकारी आगडों में इस परियोजना से लगभग 85,000 लोगों का विस्थापन हुआ जिन्हें अपनी जमीन, जंगल और पर्वती परियावरन को छोड़ कर दूसरे जगह बसने को बात होना पड़ा प्यारे बच्चों, बड़े बांधों से होने वाली दूसरी सबसे बड़ी हानी है इस से मिलने वाले लाभ का समान बटवारा ना होना स्थानिय लोगों की भागेदारी सुनिश्चित न होना आधिकांश नदी घाटी परियोजनाओं से मिलने वाला लाभ बड़े जमीदारों, बड़े किसानों, उद्दोग पतियों और नगरी केंदरों को मिलता है जबकि वास्तों में जिन लोगों ने इस परियोजना के लिए अपना आधार खो दिया उन्हें सरकार से मिले मुआवजे पर निर्भर रहना पड़ता है रहन्द बान परियोजना ने उत्तर प्रदेश के सोनभदर जिले में और दोगिक विकास को प्रोचसाहिद किया जिसका सीधा लाभ उद्दोग पतियों को मिला किन्त उस्थानिय लोग अभी भी जीविका, रोजगार तथा मूल भूत साबाजिक सुविधाओं के लिए संगर्श कर रहे हैं इतना ही नहीं इस छेतर में बनने वाले तापिय विद्दुत केंद्रों से निकलने वाले धुए ने स्थानी अस्तर पर वायू प्रदुशन को बढ़ा दिया है और इन तापिय केंद्रों से निकलने वाले राख ने रिहंद नदी और बांध के पानी में मिलकर इसे जहरीला बना दिया है रिहंद नदी के आसपास रहने वाले सैक्डो गाउं वर्षों से इस जहरीले पानी को पीने के लिए मजबूर है समाज में इस प्रकार की आर्थिक और समाजिक असमानता संगर्षों का कारण बनती है जिन से समाजिक विग्टन उत्पन होता है आंदोलनों की नियू पड़ती है समाजिक आईस्थिर्ता का जन्म होता है जो किसी भी लोग तांत्रिक गड़राज्ज के कल्याण कारी संकल्प को और कमजोर करता है नर्मदा बचाओ आंदोलन, टेहरी बचाओ आंदोलन, बड़े बांधों के विरोध में मुखर स्वर के रूप में उभरे है नदीखाटी परियोजनाओं में नहरों के माध्यम से सिचाई ने कृषी के छेतर में व्यापक परिवर्तन ला दिया है ऐसी इस्तती में प्राकरतिक रूप से उगने वाली सामानिक खाद्यान फसलों का अस्थान, जल, गहन और वाडिजिक फसलों ने ले लिया है ऐसी फसलों में जादा से जादा सिचाई की आउशकता होती है और लंबे समय के बाद भूमी की उरवर्ता समाप्त हो जाती है भूमी में लवर्ता की मात्रा बढ़ जाती है कृषी छेतर में आए इस परिवर्तन ने भूमी मालिकों को सामाजिक आर्थिक रूप से और अधिक समर्थ बनाया है जबकि गरीब भूमी हीन मजदिरों की इस्थिती यथावत ही है इस प्रकार की समाजिक दूरी ने समाज की संरचना को बदल कर रख दिया है प्यारे बच्चों, नदी घाटी परियोजना देश में राज्यों के बीच हमेशा विवाद का कारण रही है सिचाई के लिए जलका बटवारा हो या विदूत उत्पादन में भागिदारी हो इन परियोजनाओं से मिलने वाले सभी प्रकार के लाभों का समान बटवारा राज्यों के बीच में नहीं हो पाता कावेरी जलविवाद इसका जुलत उदाहरन है यह विवाद तीन राज्यों करनाटक, तमिलनाडु वा केरल के बीच है कावेरी नदी पश्यमी घाट में करनाटक के ब्रह्मगिरी परवत से निकलती है और इसका जादा अपवाह छेत्र तमिलनाडु राज में है केरल का भी कुछ भाग इसके बेसिन के अंतरगत आता है दच्छन भारत की इस महतुपूर्ण नदी में पानी के बटवारे को लेकर इन तीन राज्यों में 120 वर्षों से विवाद चला रहा है जिसको लेकर समय समय पर चन्नाई हाई कोर्ट तथा अन्य नयायालेों ने अपने फैसले दिये है हाली में वर्ष 2018 में सर्वोच नयायाले ने अपने निर्णे में फैसला सुनाते हुए कहा कि नदिया राष्ट्रे समपत्ती हैं अता इन से मिलने वाला लाब का नयायुचित बटवारा होना चाहिए नयायले ने केंदर सरकार से कावेरी जल प्रबंधन बोर्ड गठित करने को कहा है जो यह सुनिश्चित करेगा कि राज्जियों को पानी में उचित हिस्सेदारी मिले इसी प्रकार नर्बंदा नदी के जलके बटवारे को लेकर चार राज्जियों गुजरात, मध्धिप्रदेश, महाराष्ट तथा राजस्थान में विवाद है इस प्रकार के विवादों से सदयव समाज के हाश्ये पर रहने वाले लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं और दैनिक जीवन में अनिक समस्याओं का सामना करते हैं किसानों को खेती के लिए समय पर पानी नहीं मिलता है नगरिये छेत्रों को जल की आपूर्ती नहीं होती है और पीने के पानी के लिए लोगों को मीलों का सफरते करना पड़ता है प्यारे बचों, बांध विभिन देशों के मध्ध भी विवाद का कारण बनते हैं भारत तथा पाकिस्तान के बीच सिंधु नदी के जल के बटवारे को लेकर समय समय पर विवाद उत्पन होते रहे हैं पानी के बटवारी को लेकर भारत तथा पाकिस्तान के बीच कराची में 19 सितंबर 1960 को एक जलसंधी हुई जिसके अनुसार तीन पूर्वी नदियों व्यास, रावी और सतलुच का नियंतरन भारत को तथा पश्मी नदियों सिंधु चिनाप तथा जहिलम का नियंतरन पाकिस् खाटियों में बांध तथा सिचाई परियोजनाओं को आपसी सहमती से ही कार्यानिवित कर सकता है। इस समझोते के बावजूद भी दोनों देशों के बीच राजनेतिक तनाव की इस्तती में पानी के बटवारी को लेकर अनिश्चत्ता की इस्तती रहती है। इसी प्रकार तीस्ता नदी के जल का उप्योग नेपाल, भारत तथा बांगला देश के बीच विवात का कारण बना हुआ है। प्यारे बच्चों, अभी तक आपने जाना कि बड़े बांध और बहुत देश्ये नदी खाटी परियोजनाएं देश की अर्थविवस्था में महत्पूर योगदान देते हैं, किन्तु बड़े पैमाने पर सामाजिक, आर्थिक और पर्यावर्णी नुकसान भी करते हैं। अब प्रश्ण है कि जल प्रबंधन की कौन सी ऐसी तक्नीकी अपनाई जाये, जिससे जल संसाधनों के सतत पोशने विकास को प्रोचसाहित किया जा सके। आप जानते हैं कि भारत में वर्शा की ओसत मात्रा 114 सेंटीमीटर पाई जाती है। फिर भी भारत के अधिकांश छेतरों में जल अभाव की समस्या ग्रीश मृतु में देखने को मिलती है। दूसरी और विश्यू के कुछ ऐसे भी देश हैं जहां वर्शा बहुत कम होती ह जैसे इसराइल में वर्शा की मात्रा मात्र 25 सेंटीमीटर पाई जाती है। किन्त वहां पर पूरे वर्श जल अभाव की समस्या नहीं रहती है। इसराइल जैसे देशों ने वर्शा जल संग्रहन की प्रविर्थियों को अपना कर जल की कमी की समस्या को दूर किया है। इस तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले बात करते हैं वर्षा जल संगरहन की. भारती समाज के लिए यह कोई नई संदच्छन की विधा नहीं है. प्राचीन समय से ही देश के विभिन भागों में वर्षा के जल को इकठा करने की अलग-अलग पारंपरिक विध्यों का प्रयोग क भागों में छोटी नदियों का रास्ता बदल कर छोती छोटी वाहिकाएं बना दी जाती हैं, जिनका प्रयोग खेतों में सिचाई के लिए किया जाता है. इन्हें अस्थानी भाषा में कुल याbooks को नाम से जाना जाता है. हिमाचल प्रदेश के सीढ़ीदार खेतों में यह सिचाई का एक प्रमुक साधन है राजस्थान में पीने के पानी को एकत्रित करने के लिए छट वर्षा जल संग्रहन एक आम तरीका था जिसमें वर्षा के दोरान छट पर गिरने वाले पानी को संग्रहित किया जाता था राजस्थान के जैसल मेर जिले में खादिम तथा जोहड इसी प्रकार की सनरचनाए हैं राजस्थान के कुछ छेत्रों में पानी को एकठा करने के लिए भूमिगत टैंक की विवस्था की जाती थी जिससे टांका कहा जाता था बिकानेर, फलोदी और बाडमेर में लगभग हर घर में पीने के पानी को इकठा करने के लिए टांके की विवस्था होती थी आज भी राजस्थान के पश्चिमी छेत्रों में टांका पारंपरिक घरों का एक अभिन हिस्सा होता है यह मुख्य घर यह आंगन में बनाया जाता है छत का पानी पाईपों से होकर भूमिगत टांके में पहुचता है जहां इसे एकत्रित किया जाता है टाका में वर्षा जल अगली वर्षा रितु तक भी संग्रहित किया जा सकता है इसे स्थानी भाषा में पालर पानी के नाम सी जाना जाता है जो की प्राकृतिक जल का शुद्धतम रूप समझा जाता है कुछ टाका के साथ भूमिगत कमरे भी बनाय जाते हैं जिससे ग्रीश मृतू में गर्मी मेराहत मिलती है किन्तु वर्थवान समय में पश्चिमी राजस्थान में वर्षा जल संग्रहन की यहरीती धीरे-धीरे समाप्त हो रही है इंद्रा गांधी नहर से मिलने वाले पेजल की आपूर्ती से लोगों की निर्भरता टाका पर कम हो गई है इसी प्रकार पश्चिम बंगाल के अधिक वर्षा वाले छेत्रों में छोटे-छोटे पोखर से सिचाई के साथ-साथ मत सिपालन भी किया जाता है प्यारे बच्चों, मेघाले भारत के अधिक्तम वर्षा वाले छेत्रों में से एक है जहां पर वार्षिक वर्षा की मात्रा 200 सेंटीमीटर से भी अधिक है इसी राज्य में चेरापुझी और मासिन राम इस्थित हैं जहां विश्व में सर्वातिक वर्षा होती है प्यारे बच्चों, दच्छन भारतिय राज्यों में छत वर्षा जल संग्रहन की पधती को अपनाया गया है तमिल नाटू के सभी घरों में वर्षा जल संग्रहन के लिए संदचनाय बनाना अनिवारे कर दिया गया है बच्चों, वर्षा के जल को इकठा करना और उसका उचित प्रबंधन करना आज समय की आउशकता है यही कारण है कि आज सरकार स्थानी अस्तर पर वर्षा के जल को संग्रहित करने के लिए अनेक उपाय अपना रही है जैसे ग्रामीड छेत्रों में वर्षा के पानी को इकठा करने के लिए तालाबों का निर्मार करवाना छोटी छोटी नदियों में रोक बांधों की व्यवस्था कर पानी को इकठा करने की व्यवस्था करना तथा नगरे छेत्रों में वर्षा जल संग्रहन की संडशनाओं को अनिवारे बनाना वास्तों में जल संसाधन संदचन और प्रबंधन राज्य तथा राष्ट्र के साथ-साथ समुदाय और लोगों की भी जिमिदारी है जिनकी उचित सहभागिता और जागुरुकता के बिना जल संकट का सामना नहीं किया जा सकता है प्यारे बचों, जल प्रबंधन की दूसरी विधी है जल संभर का विकास जल संभर छोटी-छोटी नदियों के द्वारा सिंचित छेत्र होते हैं जिसमें जल, मृदा तथा प्राकृतिक वनस्पती इन तीनों संसाधनों के उचित नियोजन से सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ाया जा सकता है इस मौडल का प्रियोग महराश्टर के रतनागिरी जिले में एक छोटे से गाउं रालेगन सिध्धे में किया गया इस गाउं में महराश्टर के समाज सेवी श्री अन्ना हजारे ने जल प्रबंधन वासंडच्छन की विध्यों को अपना कर ना केवल जल संकट को दूर किया बलकि पूरे गाउं के सामाजिक आर्थिक विवस्था में भी विकासात्मक परिवर्थन किये राजस्थान के अलवर जिले में सामाजिक कारिकर्ता श्री राजेंद्र सिंग ने जोहर का पुनर निर्मार कराना प्रारंब किया साथी छेतर में जल संभर विकास को भी प्रोथ साहित किया जिससे स्थानी अस्थर पर जल संकट की समस्या से निपटने में मदद भी ली उन्हें इस कारी के लिए रेमन मैक्से से पुरसकार से भी सम्मानित किया गया प्यारे बच्चों, स्पष्ट है कि आने वाले विश्व में बढ़ती हुई जनसंख्या जल संसाधनों पर दबाव डालेगी जिससे विश्व के अधिकांश देश जल संकट का सामना करेंगे ऐसी इस्तिती में जल के सावधानी पूर्वक प्रबंधन तथा उसके सन्नच्छन पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए इस पूरी प्रक्रिया में लोगों की जागरुकता ही विश्व को जल संकट से बचा सकती है धन्यवाद झाल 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 झाल